बहुत सारी भीड़ है इंटरव्यू के लिए, कुछ लोगों का इंटरव्यू पहले हो चुका है, कुछ लोगों का हो रहा है, उसके बाद आपका होता है और आपका इंटरव्यू होने के बाद अगर आपसे कहा जाता है यू आर सेलेक्टेड, यानी आपका सिलेक्शन हो चुका है, वी विल कॉन्टैक्ट यू, हम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे, you will get mail soon, आपको मेल जल्दी ही मिलेगा इसके regarding, congratulation you are selected, या फिर we will contact you within one week one month. इसके बाद आप घर चले जाते हैं और आप वेट कर रहे होते हैं। एक हफ्ते बीते, एक महीना बीता, दो महीने बीत गए, लेकिन आपके पास कोई भी मेल कंफर्मेशन या फिर कोई भी कांटेक्ट नहीं हुआ है और आपके पास कोई भी ऐसा नहीं है जो इसका जवाब दे सके, तो आप बिल्कुल सही, बिल्कुल राइट वीडियो पे आए हैं। वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, आखिरी तक आपके सवाल का जवाब जरूर मिलेगा। तो यहां पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ खास बातें आप जान लीजिए अगर आप Airline Airport में जॉब ढूंढ रहे हैं। सबसे पहली बात, Airline Airport में जॉब के लिए पैसा नहीं लगता। कोई कुछ भी मांगे, एक रुपया, दो रुपया, दस रुपया, पांच सौ, पांच हजार या फिर कोई भी अमाउंट, तो आप सतर्क हो जाइए, अलर्ट हो जाइए, आपके साथ फ्रॉड होने वाला है। पॉइंट नंबर टू, किसी भी कोर्स को करने की जरूरत नहीं है। आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, उसके बाद आपके पास कॉल आता है, मैसेज आता है या फिर मेल आता है कि आप कोई कोर्स कर लीजिए, तीन महीने का, छह महीने का, चार महीने का। आप फंसने वाले हैं दोस्त, बच के रहें। Airline Airport में जॉब के लिए किसी कोर्स की जरूरत नहीं होती है। तो आखिर करें क्या? मेरा नाम है अभय, 20 सालों का Airline Airport का एक्सपीरियंस है और मेरा सीधा सा पर्पस है कि आपका एक पैसा भी खर्च ना हो और आपको जॉब मिल जाए। तो उसके लिए आप मुझसे कनेक्ट हों और कम से कम छह महीने तक मेरे वीडियोस को देखें। ये एक तरह से ट्रेनिंग का काम करेगा और आपको सीधा सीधा पता चल जाएगा कि जॉब के लिए क्या करना होता है। वैसे अगर जॉब चाहिए, नॉन एविएशन जॉब, तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको एक मोबाइल एप्लीकेशन रिकमेंड करता हूं जिसका लिंक मैंने डाल रखा है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जाकर इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिएगा, लॉगिन कीजिएगा और जॉब ढूंढना चालू कीजिएगा। तो जब बात आती है Airline Airport में जॉब के रिगार्डिंग, आप देख पा रहे हैं ये चीजें ऐसी हैं जो कि आपको अट्रैक्ट करती हैं। ये है प्लेन का पिछला हिस्सा, एक प्लेन ऑलरेडी बे पर खड़ी है, हम इसे एप्रन कहते हैं, और पीछे से कोई प्लेन आपको टैक्सी कर रही है। तो जब बात आती है Airline Airport में जॉब के रिगार्डिंग, ये चीजें आपको अट्रैक्ट करती हैं, तो एक बात जरूर आती है जो कि होती है Airline Airport के जॉब के रिगार्डिंग सबसे खास होती है, वो होता है इंटरव्यू। ये इंटरव्यू आपको ऑनलाइन भी हो सकता है या फिर ये इंटरव्यू Airline Airport में जॉब के लिए ऑफलाइन भी हो सकता है। जैसा कि आप अभी यहां पर देख पा रहे हैं, यहां पर कंसर्न पर्सन एचआर को अपना डिटेल दिखा रहा है, रिज्यूम दे रहा है या फिर जो कुछ भी आप यहां पर समझ सकते हैं। उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है, जो भी प्रोसेस होता है उसे फॉलो करने के बाद नेक्स्ट डे या फिर सेम डे जो भी कंसर्न टीम होती है वो बैठती है और एयरलाइन के प्रोसेस के अकॉर्डिंग जो भी, भी स्टेप्स होते हैं वो फॉलो किए जाते हैं और इंटरव्यू उस दिन का खत्म हो जाता है। उसके बाद जो एचआर की टीम होती है, एक दिन, दो दिन या फिर एक हफ्ते बाद, वैसे मैक्सिमम चीजें उसी दिन हो जाती हैं, आ, क्यों होती हैं वीडियो में आगे बताऊंगा। तो आप यहां पर देख पा रहे हैं एचआर की टीम होती है, आपके डिटेल्स को चेक करती है कि हाँ कौन सही था कौन गलत था, किसे लेना चाहिए किसे नहीं लेना चाहिए। ध्यान देने की बात यह है कि आपका इंटरव्यू खत्म होने से पहले ये जो सारी चीज़ें हैं, ये जो सारी बातें हैं, कॉन्ग्रेचुलेशन आपका सिलेक्शन हो चुका है, हम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे, आपको एक मेल आएगा, आपको उस पर डॉक्यूमेंट भेजना है, ये करना है वो करना है, ये सारी चीज़ें बोली जाती हैं। लेकिन जब आप घर चले जाते हैं, वेट करते हैं हफ्ते दो हफ्ते एक महीने बाद दो महीने बाद भी जब आपके पास कोई रिस्पॉन्स नहीं आता, उस वक्त आप या तो सोशल अकाउंट पे और नहीं तो वीडियो के कमेंट में आप कमेंट करके पूछते हैं। और क्या पूछते हैं, जब भी मैं किसी एयरलाइन के वैकेंसी के बारे में अपडेट देता हूं, जो कि मैं लगभग डेली देता हूं, रोज देता हूं, तो उसके कमेंट सेक्शन में एक कमेंट जरूर आता है। और आज भी जब मैंने स्पाइस जेट में वैकेंसी का अपडेट दिया तो एक क्वेश्चन मेरे पास आया, जो कि अभी आप देख पा रहे हैं। मैंने नाम छुपा दिया है, ये मैंने स्पाइस जेट की वैकेंसी का अपडेट दिया था और यहां पर वीडियो अपलोड करने के बाद मेरे पास थोड़े ही देर में एक कमेंट आता है। मैंने उनका फोटो नहीं छुपाया, नाम छुपा दिया, पता नहीं उन्हें अच्छा लगेगा। सर टेंथ मई को मैंने स्पाइस जेट का इंटरव्यू दिया था and they told me that they will revert me in 24 hours। अभी तक रिवर्ट नहीं आया। तो इनकी बातों से ये बात क्लियर लगती है कि ये लास्ट राउंड तक गए थे और इन्हें कंफर्म किया गया था। ये जो पोजीशन ऐसा होता है, मैं भी कई बार जाता हूं इंटरव्यू पे, पहले भी गया था, तो, तो मुझे भी, हम सभी को इस बात का इंतजार रहता है कि आखिर इसके लिए क्या किया जाए, किस तरह से कर कर क्या कर कर कॉन्टेक्ट किया जाए। तो दोस्तों वीडियो का जो नेक्स्ट पार्ट है इसे बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आई गारंटी यू कि अगर आपने इन चीजों को फॉलो किया तो कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ करके आपका कांटेक्ट जरूर हो जाएगा। अगर आप सच में सेलेक्ट हो गए हैं तो आपके पास एक कंफर्मेशन डिटेल जरूर आ जाएगा। तो उसके लिए जो फर्स्ट स्टेप आता है वो आता है रिकॉल द स्टेटमेंट. उस वक्त आपको क्या कहा गया था वो आप दोबारा से रिकॉल कीजिए अगर हो सके तो। रिकॉल करने का मतलब आप उसे दोबारा से याद कीजिए। कहीं ऐसा तो नहीं कहा गया था ना कि आपको कुछ डॉक्यूमेंट भेजने हैं, कहीं ऐसा तो नहीं ना कि उन्होंने जल्दबाजी में कोई नंबर दिया था, कहीं ऐसा तो नहीं ना कि जो बाहर कोऑर्डिनेटर बैठा हुआ है उससे आपको कॉन्टेक्ट करने के लिए बोला गया था। There may be n number of things. तो आप उसको एक बार रिकॉल कीजिए, शायद उसमें से कोई क्लू आपको मिल जाए। पॉइंट नंबर टू जो आता है what they have said. Point number two जो है ये पॉइंट नंबर वन से रिलेटेड है, यानी कि जो उन्होंने कहा उनकी बातों का एक्सट्रैक्ट निकालने की कोशिश कीजिए। कई बार ऐसा होता है कि बात करते करते बीच में या फिर लास्ट में कुछ ऐसा बोला जाता है जो हम सुन नहीं पाते या फिर समझ नहीं पाते। तो कहीं ऐसा तो नहीं हुआ ना कि उन्होंने कुछ आपको गाइड किया, बताया और आप उसके अकॉर्डिंग एक्शन लेने से, आप उसके अकॉर्डिंग एक्ट करने से पीछे रह गए या फिर आपको पता नहीं चला, आप भूल गए। Point number three most important, connect over call और मेल। तो अगर ऐसा कुछ हुआ है, जो भी डॉक्यूमेंट आप लेकर गए थे आप उनको दोबारा से चेक कीजिए। कई बार होता है कि इंटरव्यू के टाइम हम जो भी डिटेल्स होता है हम अपने रिज्यूम के ऊपर या फिर कोई डॉक्यूमेंट होता है उसके पीछे या फिर कहीं कॉर्नर में जो फाइल लेके जाते हैं वहाँ लिख देते हैं। कई लोगों के साथ ऐसा हुआ है, ओवर कॉल जब मैंने उनसे कनेक्ट किया अपने इंस्टाग्राम चैनल flyairIndia या फिर टेलीग्राम चैनल flyairIndia या फिर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में ही, तो जब मैंने उन्हें गाइड किया, बताया, तब वो बोले कि हाँ हाँ सर, सॉरी सॉरी, हम भूल गए थे, अपने डिटेल, मैंने डिटेल नोट किया था। ये जो सिचुएशन है मेरे तीन चार कैंडिडेट के साथ हुआ और फाइनली उन्होंने कॉन्टेक्ट किया एंड उनमें से एक बंदा स्पाइस में और आई थिंक दो इंडिगो में काम कर रहे हैं ऑलरेडी फिलहाल। जो पॉइंट नंबर फोर है वो है go for next interview location. ये जो बता रहा हूं ये एक तरह से रामबाण है। अगर कुछ भी काम नहीं कर रहा हो तो ये काम कर सकता है। ये क्या है ये जानने से पहले आप एक छोटा सा इंसिडेंट जान लें। आप में से बहुत लोग तो नहीं कहूंगा, लेकिन कुछ लोग ये ज़रूर जानते हैं कि मैंने मैक्सिमम मैं, मैंने बहुत लोगों का इंटरव्यू किया, अराउंड टेन थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड। अब आप बोलेंगे इतने लोगों का क्या, तो अगर मैंने एक भी इंटरव्यू लिया एक लोकेशन पे तो वहां पर लगभग दो हज़ार के आसपास लोग तो ज़रूर आते हैं। तो आप समझ सकते हैं अगर मैंने पाँच छः सात भी इंटरव्यू लिया तो ये काउंटिंग पूरी हो जाती है। एयरलाइन कौन सी थी, एयरपोर्ट कौन सा था, लोकेशन क्या था, ये नहीं बताऊंगा, ये मैं हमेशा रखता हूँ सीक्रेट। तो वहां पर क्या हुआ कि आफ्टरनून के बाद वाला जो पार्ट आता है जिसे हम कह सकते हैं सेकेंड राउंड, तो सेकेंड राउंड होते होते लगभग शाम के छः बज गए थे। छः बजे के आसपास एयरलाइन के हमारे जो कोऑर्डिनेटर थे, he was a very good guy, he is a very good guy in fact, अभी सिस्टम में है और काफ़ी अच्छे पोजीशन पे है। तो वो आकर बोलता है कि सर कुछ लोग आए हैं लगभग दस या बारह के आसपास और वो बता रहे हैं कि उनका ऑलरेडी सिलेक्शन हो चुका है लेकिन उनके पास कोई कंफर्मेशन नहीं आया। हम लोग थोड़ा सा कंफ्यूज थे, बोले कि ठीक है अभी एक इंटरव्यू चल रहा है, तुम उनको इस वाले बैच के बाद में भेज देना। जब वो लोग कमरे में आए तो उनमें से चार से छह ऐसे चेहरे थे जिन्हें मैं पहचान पा रहा था। अंदर आने के बाद जब उनसे पूछा गया तब उन लोगों ने बताया कि सर लगभग आठ से दस महीने पहले एक इंटरव्यू हुआ था जिसमें ये सारे के सारे लोग, इनका सिलेक्शन हुआ था, ये लोग फाइनल राउंड तक गए थे और इन्हें बताया गया था कि ठीक है कॉन्ग्रेचुलेशन यू आर सेलेक्टेड, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया, और आपके पास मेल आएगा, कंफर्मेशन आएगा, आपसे कांटेक्ट किया जाएगा इसके रिगार्डिंग। उसके बाद जब हमने अपने डिटेल्स रिकॉर्ड्स को चेक किया तब ये पाया गया कि यस उनका सिलेक्शन हुआ था। इस वाले interview process से पहले यही वो लोग थे जिनका सिलेक्शन हो गया था, लेकिन ड्यू टू एनी रीजन, या तो फाइल मिसिंग थी या फिर एयरलाइन को उस वक्त रिक्वायरमेंट नहीं थी, कुछ भी करके मानिए उनके पास कॉल, कोई कम्युनिकेशन उनसे नहीं हुआ था। फाइनली क्या हुआ कि आ, हमने जितने लोगों का इंटरव्यू लिया था ले लिया, उसके बाद जो रिमेनिंग रिक्वायरमेंट्स थी उसको पूरा किया गया इन्हीं दस बारह लोगों से, और बाद बाकी जो लोग थे उनका एक फॉर्मल इंटरव्यू लेकर हमने उनको जाने दिया। तो इस वाले बात से आप क्या समझते हैं?
आपको कहीं ना कहीं से कनेक्ट होना है और कनेक्ट होने का this is the best part. कुछ काम ना करे तो आप इसको जरूर कीजिएगा। और अब बता रहा हूं आपको कुछ खास बातें, तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बातें बता रहा हूं। अगर आप कहीं भी जाते हैं इंटरव्यू के लिए तो आपको इसके रिगार्डिंग ध्यान जरूर रखना चाहिए। उसमें से जो पहली बात आती है, try to get the number of the coordinator. यहां पर गेट के बदले हेट हो गया, सॉरी, इसको आप इग्नोर कीजिएगा। यानी कि जो भी कोऑर्डिनेटर है, मैंने अपने पिछले एग्जांपल में क्या बताया, जो भी वहां पर कोऑर्डिनेट कर रहा था, एयरलाइन का स्टाफ था, उसने आकर बताया कि कुछ लोग आए हैं मिलने। तो ये जो कोऑर्डिनेटर होता है ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है यहाँ पर। आप किसी भी तरह से करके, भैया बाबू सोना कुछ भी करके, चाय पानी कुछ भी करके, हाय हेलो नंबर ले लो और प्रॉमिस करो कि मैं आपको अर्जेंट सिचुएशन में ही कॉल करूंगा, सर प्लीज अपना नंबर दिए, प्लीज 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 प्लीज। जो पॉइंट नंबर टू आता है वो है try to get the email IDs. वहां पर जो लोग भी होते हैं जो कि इंटरव्यू ले रहे होते हैं, आप उनका नाम जानने की कोशिश कीजिए। कई बार होता है कि नाम जानने के बाद जो रिमेनिंग जो पार्ट होता है वो तो यूं ही चल जाता है पता। फॉर एग्जांपल कोई भी एयरलाइन हो तो उनका नाम, फॉर एग्जांपल मैं हूं और मैं किसी एयरलाइन में काम कर रहा हूं, तो अभय डॉट पांडे एट जो एयरलाइन का जो मेन जो डोमेन है, आप उस पर करके एक बार ट्राई कीजिए, कौन जाने आपको वहां पर बात मिल जाए, वहां पर आपको कनेक्शन मिल जाए। जो थर्ड पॉइंट है वो है must note the mobile number of new या फिर फ्यू ऑफ द कैंडिडेट्स. जो भी कैंडिडेट्स वहां पर हैं, कोशिश कीजिए कि वो लोग जो कि फाइनल राउंड तक आपके साथ गए हैं उनका मोबाइल नंबर जरूर ले लें, क्योंकि दस बारह लोगों का सिलेक्शन हुआ है फाइनल राउंड के लिए, तो उनमें से किसी एक के पास भी अगर मेल आता है तो, और आप उनसे अगर टच में हैं तो वो आपको बता देगा या बता देगी। उसके बाद एक हफ्ते तक वेट कीजिए, और नहीं तो जिस ईमेल आईडी से कंफर्मेशन आया है उसी ईमेल आईडी पे आप एक बार रिप्लाई कर सकते हैं, आप मेल सेंड कर सकते हैं, एक रिक्वेस्ट जितना जितना पोलाइट होकर, जितना पोलाइट हो होजिए, थैंक यू वेरी सॉरी सब कुछ लिख दीजिए, सही तरीके से मेल को सजाकर गुलदस्ता बनाकर और एक रिक्वेस्ट भेजिए कि सर प्लीज़ मेरा सिलेक्शन हो गया था लेकिन अब तक कुछ हुआ नहीं, आप लोगों ने कहा था please please look into it, I am eagerly waiting to be a part of your prestigious airline, you know. ये अलग बात है कि एक साल बाद उस एयरलाइन को लात मार के भाग जाना, कहीं और ज्वाइन करना, सैलरी अच्छी बढ़ जाती है। तो मेरी बातें अगर सही लगती हैं मुझसे जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे जितने भी सोशल अकाउंट्स हैं, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, लिंक्डइन, ट्विटर, यहां वहां कहीं भी जाओ, flyairIndia मेरी यूजर आईडी है, फॉलो कीजिए, सपोर्ट कीजिए। वीडियो अच्छा लगा लोगों को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.